हे गाइस, मैं Sachin Nigam और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं venom 3 की एंडिंग और पोस्ट क्रेडिट सीन और मिड क्रेडिट सीन के बारे में। तो जिन लोगों ने अभी तक मूवी नहीं देखी है, do not watch this video, लेकिन जिन लोगों ने देख ली है वो आराम से देख सकते हैं। एक्सप्लेन करूंगा सब कुछ। मूवी के अंदर बेसिकली तीन चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में एक्सप्लेनेशन देना ज़रूरी है। तो now without wasting any more time let's begin this video. तो मूवी के एंड में आप देखते हैं कि जो वेनम है वो अपने आप को सैक्रिफाइस कर देता है और बेसिकली यहाँ पे ऐसा लग रहा है हमें कि वेनम जो है वो मर चुका है। लेकिन क्या आपको एक्चुअली में ऐसा लगता है कि वेनम मर चुका है? The answer is no. हम देखते हैं जब हमारा जो वेनम होता है ना वो eddie से डी अटैच होता है, eddie को दरवाजे से ढकता है, तो वो बोलता है कि this is bye for now, मतलब अभी के लिए बाय मैं आपको बोल रहा हूँ। और वहाँ पर जो हमारा वेनम है वो जाके एसिड के अंदर मर जाता है। काफ़ी लोगों को ये लगेगा कि जो हमारा वेनम है वो यहाँ पे मर चुका है, लेकिन अगर मूवी का पोस्ट क्रेडिट सीन तुम देखोगे तो पोस्ट क्रेडिट सीन में आपको देखने को मिलता है बारटेंडर वो कहीं पे आया है और वहीं पे हमें एक कॉकरोच देखने को मिलता है और वो वाइल्ड देखने को मिलती है जिसमें सिम्बियोट्स होते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि वेनम ने ना अपने आप को कॉकरोच से अटैच कर लिया है और कहीं ना कहीं वेनम का कुछ पार्ट जो है वो अभी भी बच रहा है। अब ये बात मैं ऐसे कॉन्फिडेंट होकर क्यों बोल सकता हूँ, क्योंकि मूवी के दौरान हमने देखा कि वेनम जो है वो कई सारे जानवर से अपने आप को अटैच करता है। tom hardy के eddie ब्रॉक को वो कई बार एक्सप्लेन करता है कि तू और मैं जुड़े हुए हैं, जब हम दोनों जुड़ जाते हैं और नियरली मरने वाले होते हैं तब हमारे अंदर जो की है, जो कोडेक्स है, वो एक्टिवेट हो जाता है और वो एक सिग्नल भेजता है क्लिंटार पे और जो नल है उसको पता चल जाता है कि हम कहाँ पे हैं और इसी तरह से हमारे पीछे जो है वो जीरो फेज वगैरह भेज रहा है। तो बेसिकली ना यहाँ पे जो हमारा वेनम है वो कोशिश ये कर रहा है कि नल को उसकी लोकेशन पता ना चले और इसलिए उसने अपने आप को एक कॉकरोच के साथ अटैच कर लिया है, मतलब उसका छोटा सा पार्ट एक कॉकरोच के साथ अटैच कर लिया है और अभी वो eddie से दूर है। बात करें अगर eddie की ना, तो eddie आ गया है सैन फ्रांसिस्को छोड़कर न्यूयॉर्क के अंदर। मूवी के एंड में आप देख भी सकते हैं वो हमारा खड़ा हुआ है सामने, न्यूयॉर्क का जो हमारा लिबर्टी स्टैचू है वो भी है। और कहीं ना कहीं अब ये जो मूवी है ये ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई है, मतलब आप ये कह सकते हैं कि इन दोनों का जो रिलेशन था वो ख़त्म हो चुका है। और मूवी के एंड में कई सीन हमें ऐसे दिखाए जाते हैं जो वेनम 1 वेनम 2 के हैं और जिससे ये इमोशन रखा जाता है आपके आगे कि इन दोनों का जो जर्नी था वो ख़त्म हो चुका है। एक्चुअली मूवी का जो नाम है वही उसकी एंडिंग है, venom the last dance, मतलब आखिरी बार ये जो है साथ कुछ कर रहे हैं और उसके बाद जो है इनका रास्ता जो है अलग अलग हो जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि मिड क्रेडिट सीन में आप देख सकते हैं कि नल आपको देखने को मिलता है। पूरी मूवी के अंदर नल के कुछ फ्लैशबैक हमें देखने को मिले हैं, कुछ डायरेक्ट सीन देखने को मिले हैं जब वो वेनम से कॉन्फ्रंट कर रहे हैं जीरोफेज। तो यहाँ पे नल बोलता है कि तुम्हारा चैंपियन मर चुका है, ऑल ब्लैक किंग जो है वो जाग चुका है, तुम्हारी दुनिया को मैं ख़त्म कर दूंगा और तुम उसको देखते रह जाओगे। तो पहला सवाल तो मेरा ये है यहाँ पे कि ये एक्चुअली में किससे बात कर रहा है। हो सकता है ये डॉक्टर डूम से बात कर रहा हूँ, I am not saying it is the truth, but ऐसा पॉसिबल है क्योंकि हमें पता है कि स्पाइडरमैन 4 के अंदर डॉक्टर डूम देखने को मिलेगा और कहीं ना कहीं अगर नल को स्पाइडरमैन 4 का विलन होना है तो इन दोनों को सामना करना पड़ेगा। नल किसी से तो बात कर ही रहा है, अब वो किससे बात कर रहा है ये बाद में पता चलेगा। लेकिन ये चीज़ कंफर्म है कि जो हमारा नल है ना, अब वो डेफिनेटली अर्थ 616 पे आने वाला है या फिर किसी और यूनिवर्स में आने वाला है और इस यूनिवर्स को ख़त्म करने वाला है और बेसिकली अर्थ पर कब्जा करने वाला है।
अब एक चीज़ और, लास्ट वाला जो हमारा पोस्ट क्रेडिट सीन है ना उसको इसके साथ जोड़ लें तो ये जो है लास्ट वाले सीन में आप देख सकते हैं कि जो बारटेंडर है वो एक ऐसी जगह आया है जहाँ पे तबाही वगैरह मच रखी है। ये जगह कौन सी है वी डू नॉट नो, लेकिन अगर मुझे गेस करना हुआ तो मैं ये गेस करके चलूँगा कि ये फ्यूचर का सीन है जहाँ पर स्पाइडरमैन 4 का एंड हो सकता है या स्पाइडरमैन 4 का बिटवीन हो सकता है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, चलो बताता हूँ। अगर तुम्हें याद होगा तो पुराने रूमर्स के अकॉर्डिंग जो स्पाइडरमैन 4 है ना वो शुरू के अंदर तो आपको बेसिक मूवी देखने को मिलेगी, लेकिन मूवी का जैसे जैसे एंड आएगा ना वो एक मल्टीवर्सल मूवी बन जाएगी। तो बेसिकली मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे कि ये जो सीन है ये स्पाइडरमैन 4 में से लिया गया है, जहाँ पे जो मूवी है अब वो मल्टीवर्सल बन चुकी है। जो हमारा नल है वो धरती पर आ चुका है, उसी की वजह से जो सारा का सारा डेवस्टेशन है ये तुम देख सकते हो। बारटेंडर के पीछे जो कॉकरोच है उसके अंदर हमारा वेनम का छोटा सिम्बियोट यानी कि छोटा सा पार्ट है। तो मुझे लगता है इस सीन के आसपास वो सीन हो सकता है जहां पर स्पाइडरमैन को हमारा वेनम का सिम्बियोट मिलेगा। अब मैं ये नहीं कह रहा कि एक्चुअली में ऐसा होने वाला है, लेकिन जहां तक मुझे समझ में आया है मेरे हिसाब से ऐसा ही कुछ होने वाला है और ये जो सीन है ये स्पाइडरमैन 4 का हो सकता है। पूरी मूवी के अंदर हमें कहीं पे भी टॉम हॉलैंड का स्पाइडरमैन देखने को नहीं मिला। I wanted to see him, पता नहीं क्यों मार्वल और सोनी मिलके कुछ ऐसा जुगाड़ नहीं कर पाते हैं जिससे वेनम मूवी के अंदर में स्पाइडरमैन देखने को मिलता। और कहीं ना कहीं ऐसा लग भी रहा था कि शायद इस मूवी के अंदर तो टॉम हॉलैंड का कैमियो होना ही चाहिए, but that was not there और बिल्कुल भी ये बात मुझे अच्छी नहीं लगी। ending के बारे में मैंने तुम्हें बता दिया कि किस तरह से वो न्यूयॉर्क के अंदर आ चुका है, मिड क्रेडिट सीन बता दिया कि नल आने वाला है, और पोस्ट क्रेडिट सीन भी बता दिया कि मेरे हिसाब से ये जो पोस्ट क्रेडिट सीन है ये स्पाइडरमैन 4 के टाइम पे हो सकता है सेट, या फिर ऐसी जगह भी सेट हो सकता है जहाँ पे हमें टॉम हॉलैंड का स्पाइडरमैन देखने को मिलेगा और जो नल है वो यहाँ पे होगा और जो वेनम है वो अगेन tom hardy के साथ अटैच हो सकता है या फिर अब वो स्पाइडरमैन के साथ भी अटैच हो सकता है, क्योंकि नल जो है ना वो चाहता है एक सुपीरियर बीइंग, एक सुपीरियर होस्ट, और मुझे लगता है कि जहाँ पर tom hardy का वेनम है डेफिनेटली वो एक सुपीरियर होस्ट है, बट अगर वो जो हमारा सिम्बियोट है वेनम का, अगर वो स्पाइडरमैन को मिल जाता है जिसके पास ऑलरेडी पावर्स हैं, तो वो उससे बढ़िया होस्ट होगा और फिर नल जो है वो आराम से अपना जो है आकर कॉन्कर कर सकता है सब कुछ और उसको बढ़िया वाला होस्ट मिल जाएगा, एक बढ़िया सी कोडेक्स, एक बढ़िया सी की मिल जाएगी। तो मैं जो है ending को, मिड क्रेडिट सीन को, पोस्ट क्रेडिट सीन को इस तरह समझ पाया हूँ। I may be wrong, I may be right, I do not know right now, but मुझे ऐसा लगता है कि मूवी की ending जो है वो बिटर स्वीट है। uh, मैं ये कहूँगा कि मूवी की जो ending है वो सेवेंटी थर्टी है, सेवेंटी अच्छी है, थर्टी बेकार है। I was expecting much more things with the ending, but वो हमें देखने को नहीं मिला। ओवरऑल अगर बात करें तो मूवी का जो सारा का सारा टोन है, सारा की सारा रिव्यू की अगर बात करें तो मूवी वाज ओके। अगर तुम्हें वेनम 1 और वेनम 2 पसंद आई थी तो तुम्हें venom 3 भी अच्छी लगेगी। डेफिनेटली venom 1 जो है वो अभी बेस्ट रहेगी, वेनम 2 मैं कहूँगा तीसरे नंबर पे है, और ये जो है venom 3 the last dance इसको मैं दूसरे नंबर पर रखूँगा। मूवी काफ़ी अच्छी थी, वन टू वॉच है, आप आराम से जाके देख सकते हैं। tom hardy फ्यूचर में रिटर्न करेंगे या नहीं करेंगे इस पर बहुत बड़ा क्वेश्चन है, बट मैं ये कहूँगा कि definitely he will be coming back in Spiderman 4।
Doomsday and Secret Wars. ये तो मेरा कहना है। तो आप मुझे comment सेक्शन में जरूर बताना कि तुम्हें venom 3 कैसी लगी, post credit scene, mid credit scene समझ में आया या नहीं आया। और अगर तुम्हें लगता है कि मैं गलत बता रहा हूँ तो प्लीज़ मुझे comment सेक्शन में जरूर बताना कि तुम्हारे हिसाब से इन तीनों चीज़ों को, यानी कि मिड क्रेडिट सीन को, पोस्ट क्रेडिट सीन को, एंडिंग को तुम किस तरह से समझते हो। Okay, thank you so much for watching this video. मैं हूं Sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगले वीडियो के अंदर। Bye guys, love you all and have a great amazing day.